एक crore में कितने हज़ार होते हैं, यानी कितने हज़ार मिलकर आपका एक crore बनता है। तो पहले तो आपको एक crore लिखना आना चाहिए। एक crore कैसे लिखेंगे देखिए, उसके बाद हम इसको लाख में कन्वर्ट करेंगे, फिर लाख से हज़ार में आ जाएंगे। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख और crore. इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख और crore. कितने जीरो है इसमें? सात जीरो है। ठीक है, अब देखिए बिल्कुल सिंपल है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच जीरो यानी लाख, तो कितना बन जाएगा? सौ लाख। अब आपको एक ट्रिक बताऊं क्या, जैसे आप एक हज़ार को कैसे लिखते हैं, एक और इसके साथ तीन बार ज़ीरो, तीन बार ज़ीरो यानी हज़ार, एक दो तीन, तीन बार ज़ीरो यानी हज़ार। आगे कितना है ये, फिर आपका हज़ार, आगे कितना है दस, दस हज़ार हज़ार को आप क्या कहते हैं? एक crore कहते हैं। यानी कितना होता है ये आपका? एक सौ लाख। ठीक है, जैसे एक दो तीन चार पाँच, पाँच जीरो के लिए क्या आ गया लाख, आगे कितना एक सौ, तो एक सौ बन गया। एक सौ यानी सौ, लाख यानी कितना सौ हज़ार, सौ गुणा सौ कितना आ जाएगा दस हज़ार। कैसे भी समझो, आपको समझना है। धन्यवाद।